Hello students, welcome on my channel new era maths classes. I hope सबकी स्टडी बहुत अच्छे से चल रही होगी। और जो बच्चे सॉलिड ज्योमेट्री के लिए बोल रहे हैं कि मैडम सॉलिड ज्योमेट्री स्टार्ट करवाइए, मैं उनको बता देती हूँ कि सॉलिड ज्योमेट्री हम दिसंबर के सेकेंड वीक से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तब तक थोड़ा सा Calculus का सिलेबस हम ले जाते हैं थोड़ा सा आगे। चलिए आज हम करेंगे Exercise 3.1 के एग्जाम्पल करेंगे पहले, फिर क्वेश्चन करवाते हूँ। ओके, देखिए एग्जाम्पल फर्स्ट दे रखा है, ये मैंने कल की वीडियो में स्टार्ट भी किया था बट बीच में छोड़ना पड़ गया था, कुछ काम हो गया था। Show that for every value of x, आपको शो करना है sine x equal to x minus x cube by three factorial plus x five by five factorial plus up to so on. Last जो टर्म है this is x raise to power two n upon two n factorial sine theta x, ठीक है। यानी हमें जो भी एक्सपेंशन लगानी है वो आपको टू एन टर्म्स तक लगानी है। जैसे अभी तक हम एन के लिए पढ़ रहे थे, यहाँ पे आपको टू एन के लिए निकालनी। सबसे पहले तो देखिए कि फंक्शन क्या है। Function f of x is a sine x, this is f of x. Okay, हमें चाहिए इसका एन डेरिवेटिव। वैसे तो आपको सारे निकालने पड़ेंगे, फर्स्ट सेकंड थर्ड, ठीक है। तो हम एन से सा, सारे के सारे निकाल सकते हैं। यहाँ से अगर आप निकालते हैं nth derivative f n x, okay, यहाँ पे क्या आ जाएगा, साइन एक्स का nth derivative sine of n into pi by two plus x, ये होता है एन डेरिवेटिव जो कि हम थर्ड चैप्टर में पढ़ चुके हैं, ठीक है। अगर यहाँ से देखेंगे term, this is a two n minus one and this is x raise to power two n. जो यहाँ आप फर्स्ट डेरिवेटिव सेकंड डेरिवेटिव, ये मैं कल के लेक्चर में बता चुकी हूँ आपको कि आपको इसका एन डेरिवेटिव कैसे निकालना है, तो मैं यहाँ पे डायरेक्टली लिख रही हूँ। ओके, अगर आपको यहाँ से f of n minus one derivative चाहिए तो हम क्या करेंगे, जहाँ पे भी एन होता है वहाँ पे हम चेंज कर देंगे जितने ऑर्डर का आप डेरिवेटिव कर रहे हो, n minus one into pi by two plus जो भी एंगल गिवन होता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए हमें चाहिए x minus x cube by three factorial, means x में सारे की सारी एक्सपेंशन ओपन करनी है, राइट हैंड साइड पे जो भी टर्म है वो सारी x में आ रही है। तो ये हमने किसमें पढ़ा था, Maclaurin's Theorem में पढ़ा था, ठीक है। तो Maclaurin's Theorem यहाँ पे अप्लाई करेंगे तो हमें चाहिएगा एफ एन ज़ीरो, उसमें हम क्या निकालते हैं, f of zero, f dash zero, इस तरह से हमारी टर्म्स होती है मैक्लोरियन में। तो यहाँ पे हमें एफ एन जीरो चाहिए। F n zero means sine x के प्लेस पे जीरो रखेंगे हम, एक्स को हमने जीरो रखा, राइट हैंड साइड पे जीरो रखिए, n into pi by two plus zero, that means sine of n pi by two. अब यहाँ पे एन की वैल्यू पे डिपेंड करता है, बस sine n pi by two का मल्टीपल वन या माइनस वन होता है अकॉर्डिंग टू क्वाड्रेंट, ठीक है। अब यहाँ पे एन की वैल्यू पे डिपेंड करेगा कि इसकी वैल्यू वन आएगी या माइनस वन आएगी। ओके, अब यहाँ पे देखिए अगर मैं लेती हूँ एन को even, n is even number, then F n zero is equal to, कोई भी आप इवन नंबर रखेंगे टू से जो हो वो कैंसिल आउट हो जाएगा, ओके, और आंसर क्या देगा, zero. Understand? Sine n pi, क्योंकि कोई भी आप इवन मल्टीपल रखते हैं। फॉर एग्जांपल मैं एन की वैल्यू यहाँ पे सबसे पहले टू ही ले लेती हूँ, sine two into pi by two, two से टू कैंसिल, साइन पाई ये ज़ीरो होता है, ठीक है। ज़ीरो कैसे होता है, पाई को हम चेंज करेंगे pi by two plus pi by two, okay, और sine pi by two plus pi by two यानी कि sine of pi by two plus pi by two, this is cos pi by two और कॉस पाई बाय टू ज़ीरो होता है। शॉर्टकट फॉर्मूला बता देती हूँ आपको मैं। साइन में कोई भी पाई का मल्टीपल ऑड या इवन इंटीजर, देखो यहाँ पे पाई लिखा मैंने, क्या मल्टीपल होना चाहिए, ऑड और इवन इंटीजर, या तो ऑड हो या इवन हो, means sine pi, sine two pi, sine three pi, यानी कि पाई का मल्टीपल कोई भी इंटीजर आना चाहिए तो उसकी वैल्यू हमेशा ज़ीरो आती है, ठीक है। तो यहाँ से आ जाएगा, अगर एन इवन लेते हैं तो एफ एन ज़ीरो की वैल्यू ज़ीरो आ जाती है, ओके। अगर आप एन को ऑड लेते हैं, n is any odd integer, n की कोई भी आप इंटीजर ऑड वैल्यू रखिए यहाँ पे, for example three pi by two, ठीक है, pi by two, three pi by two, फिर क्या आएगा फाइव पाई बाय टू, फिर सेवन पाई बाय टू, इस तरह से चाहे आप नेगेटिव लीजिए चाहे आप पॉजिटिव लीजिए, ठीक है। तो वहाँ से क्या आता जाएगा, अगर हम एन की वैल्यू वन लेते हैं, sine pi by two is a one, sine three pi by two is a minus one, okay, sine five pi by two फिर से वन, सो सो एक बार माइनस वन और एक बार हमें वन लेके आनी है, तो एफ एन ज़ीरो की वैल्यू आ जाएगी यहाँ से minus one raise to power n minus one by two, ठीक है। अब आप अकॉर्डिंग टू देखिए, अगर मैं एन की वैल्यू वन रखती हूँ, अगर यहाँ पे आप एन की वैल्यू वन रखते हैं तो साइन पाई बाय टू क्या आ रहा है, वन आ रहा है। अगर आप यहाँ पे वन रखेंगे तो देखिए यहाँ पे एन को वन रखा मैंने, minus one raise to power one minus one by two means minus one raise to power zero which is one, ठीक है। तो यहाँ से आपके पास क्या आ जाएगा कि अगर मैं इस टाइप से ले लेती हूँ तो एक बार मेरे पास वन आएगा। अब यहाँ पे अगर आप टू रखते हैं, n is equal, sorry odd लेना है, थ्री रखते हैं, three minus one is a two, two by two is one, minus one value आ जाएगी। तो according to odd integers, odd जो अगर आप एन की वैल्यू ओड लेते हैं तो हमारे पास ये वैल्यू दे रहा है, ठीक है, समझ में आ गया। अब देखिए आप f of two n minus one zero निकालिए। ये टर्म हम क्यों निकाल रहे हैं, क्योंकि हमें चाहिए x raise to power two n minus one, यानी कि two n minus one term यहाँ पे चाहिए, इसलिए हम निकाल लेते हैं f of two n minus one zero. तो जहाँ पे भी एन है, एन के लिए यहाँ पे ये टर्म आई है, अगर मैं टू एन माइनस वन कर दूंगी तो इसी में एन को रिप्लेस कर देंगे टू एन माइनस वन से, मीन्स इसकी वैल्यू आ जाएगी minus one raise to power two n देखिए यहाँ पे एन को रिप्लेस करेंगे टू एन माइनस वन से और माइनस वन ऑलरेडी है। Clear? Two n minus one h निकाल रहे हैं डेरिवेटिव पे at x equal to zero, तो जो एन में है वहीं पे एन को two n minus one replace कर देंगे, ओके, बाय टू। तो यहाँ से आ जाएगा two n minus one raise to power two n minus two divide by two and this is minus one raise to power two, common निकाल लीजिए, cancel out n minus one. तो f two n minus one zero की वैल्यू आ गई minus one raise to power n minus one. Okay, ऐसे ही आप निकाल सकते हो f of two n at x equal to zero, जहाँ पे भी एन है वहाँ पे हम क्या करेंगे, टू एन ले लेंगे। तो यहाँ से आ जाएगा minus one raise to power two n minus one by two, समझ गए, two n minus one by two, ये आ जाएगा टू एन के लिए। अब आगे चलिए जो थ्योरम अप्लाई करनी है आपको। अब यहाँ पे देखेंगे लास्ट जो टर्म है, लास्ट टर्म आपको क्या चाहिए, थीटा एक्स पे चाहिए। मीन्स यहाँ से मैं निकालती हूँ सबसे पहले, आप इसको चलो जीरो पे निकालो ही नहीं क्योंकि हमें जीरो पे नहीं चाहिए, हमें चाहिए थीटा एक्स पे, तो इसको रहने दो, थोड़ा सा रफ कर लेते हैं इसको यहाँ से। अब हमें चाहिए लास्ट टर्म, ये टर्म हमने निकाल ली है x raise to power two n minus one at x equal to zero पे। अब हम निकालेंगे कि टू एन एथ टर्म कैसे आएगी, एफ टू एन किस पे निकालेंगे, थीटा एक्स पे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे जो है वो थीटा एक्स में टर्म चलती है, तो थीटा एक्स निकालेंगे, two n th derivative at theta x. तो क्या आ जाएगा यहाँ पे देखिए, एन डेरिवेटिव कहाँ निकाला था हमने, ये हमारा एन डेरिवेटिव था, तो यहाँ से आ जाएगा sine of n into two n into pi by two plus theta x. Clear? N derivative में हमारे पास एन मल्टीपल हो रहा था, टू एन एथ में टू एन मल्टीपल हो जाएगा और एक्स के प्लेस पे क्या आ जाएगा, थीटा एक्स आ जाएगा। Okay, this is sine of two से two cancel, n pi plus theta x. और इसको हम कैसे सॉल्व करते हैं, जनरल जो आप सोल्यूशन निकालते हैं, sine of n pi plus theta x, ये ये क्या होता है, minus one raise to power n, जितना भी पाई का मल्टीपल होगा वही माइनस वन की पावर में चला जाता है, इंटू साइन ऑफ जो भी एंगल गिवन होगा यहाँ पे थीटा एक्स। तो ये वैल्यू आ जाएगी f of two n theta x. This. अब ये जो सारी वैल्यूज आ गई आपके पास, यहाँ से जैसे एफ एन एक्स आ गया, आप यहाँ से क्या निकाल सकते हैं, एफ डैश यानी कि फर्स्ट डेरिवेटिव पे ये वैल्यू अगर आप निकालते हैं तो ये आ जाएगा। अब सीधा जीरो पे ले लीजिए, एफ डैश जीरो कहाँ से निकालेंगे, यहाँ से, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे एक्स की वैल्यू जीरो लेती हूँ तो यहाँ पे आ जाएगा, अगर यहाँ पे देखिए एन है, यहाँ पे हमारे पास क्या चल रहा है वन, तो एन के प्लेस पे वन पुट कर देंगे, sine of one into pi by two means sine pi by two which is equal to one. तो एफ डैश जीरो की वैल्यू आ गई one. F double dash zero निकालेंगे यहाँ से, F double dash निकालेंगे तो क्या रखेंगे यहाँ पे, एन के प्लेस पे टू पुट करेंगे, दिस इज साइन पाई, ये आ जाएगा ज़ीरो, ठीक है। तो फर्स्ट डेरिवेटिव पे वन आ रहा है, सा-, अ, जो है वो, अ, सेकंड डेरिवेटिव पे ज़ीरो आ रहा है, थर्ड डेरिवेटिव अगर आप निकालते हैं at x equal to zero, then यहाँ पे आप थ्री पुट करेंगे, sine of three pi by two, ठीक है। इसको आप कैसे लिखोगे, sine of three pi by two. Solve कैसे करते हैं, pi plus pi by two करेंगे हम, थ्री पाई बाय टू को ब्रेक करेंगे, pi plus pi by two, sine pi पे no change, pi plus pi by two कौन सा क्वाड्रेंट है, थर्ड क्वाड्रेंट, ओके। उसमें साइन जो नेगेटिव होता है इसलिए आ जाएगा minus sine pi by two, and sine pi by two is one, minus one आ जाएगा, अंडरस्टैंड। तो यहाँ से देखिए इनकी वैल्यूज़ रखेंगे हम, अ, ये सारी वैल्यूज़ जो हो पुट करेंगे, putting these values in Maclaurin theorems, ठीक है। क्या होती है मैक्लोरियन हमारे पास, f of x equal to f of zero plus x into f dash zero plus x square by two factorial f double dash zero plus x cube की टर्म दे रखी, चलो क्यूब तक निकाल लेते हैं, cube by three factorial f triple dash zero plus up to so on two n minus one term ले लीजिए यहाँ पे, ये आ जाएगा x raise to power two n minus one by two n minus one factorial. हम अप्लाई कर रहे हैं मैक्लोरियन थ्योरम, तो हमें जो, अ, क्वेश्चन में चाहिए ना हम वही तक ओपन करेंगे इसको। जैसे हमें चाहिए टू एन तक, तो इससे पहले वाली टर्म आएगी टू एन माइनस वन, तो ये आ जाएगा x raise to power two n minus, uh, one upon two n minus one factorial f two n minus one derivative at x equal to zero पे, ओके। और लास्ट टर्म क्या आ जाएगी, लास्ट जो आपको चाहिए यहाँ पे देखिए थीटा एक्स पे होती है ये, ठीक है। ये आ जाएगा x raise to power two n upon two n factorial into f of two n theta x, understand. तो ये मैक्लोरियन थ्योरम है। अब यहाँ पे वैल्यूज पुट कर दीजिए, हमारे पास यही एक्सपेंशन ओपन हो जाएगी। चलिए रखते हैं वैल्यूज, इसको मैं रफ कर देती हूँ यहाँ से। F of x this equal to f of zero की वैल्यू देखिए, अब यहाँ पे हमारे पास एफ ऑफ एक्स है, अगर मैं यहाँ से एफ ऑफ जीरो निकालती हूँ मीन्स मैं एक्स को जीरो पुट कर देती हूँ यहाँ पे, sine zero, this is zero, f of zero is a zero, x से स्टार्ट है वैसे भी हमारे पास, ये आ जाएगा zero plus x into f dash zero, f dash zero is a one, x into one plus x square by two factorial, f double dash की वैल्यू हमने क्या निकाली, जीरो निकाली है। ये सारी की सारी आप एन एच से निकाल, निकाल सकते हैं, एफ एन जीरो से। जितने ऑर्डर का आपको वैल्यू चाहिए उतनी एन के प्लेस पे आप पुट कर दीजिए, वैल्यूज आ जाएंगे, ठीक है। ये आ जाएगा यहाँ से x square by two factorial, f double dash के प्लेस पे पुट करेंगे into zero, complete term is zero, x cube by three factorial, f triple, triple is a minus one, minus one, ठीक है, और एफ ट्रिपल इस वैल्यू हो गई, plus up to so on, up to so on. हम रखेंगे यहाँ पे x raise to power two n minus one by two n minus one factorial, f two n zero पे देखिए value f of two n ये, ये निकाल रखी है हमने, minus one raise to power n minus one, समझ गए किसकी value, this minus one raise to power n minus one. और लास्ट की जो टर्म है x raise to power two n upon two n factorial f two n theta x, f two n theta x ये निकाल रखा हमने, minus one raise to power n sine of theta x. अब यहाँ पे देखते हैं first term is zero, f x की वैल्यू क्या आ जाएगी, x into one is x, x square की term x square in by two factorial into zero is complete zero, तो यहाँ पे जीरो आ जाएगा, इसके बाद टर्म आएगी आ, ये वाली, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे, देखिए माइनस के यहाँ पे, ठीक है, एक माइनस और एक प्लस आएगा, ये माइनस आएगा यहाँ पे, ये माइनस कहाँ से आया, x cube by three factorial into minus one है, तो यहाँ पे हम माइनस अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो ये आ जाएगा minus x cube by three factorial. इसी तरह से हम फोर्थ और फिफ्थ, फोर्थ तो जीरो आ जाएगी क्योंकि एक्स की इवन पावर्स पे हमारी वैल्यू जीरो आ रही है, समझ गए। जैसे एफ डबल डेरिवेटिव जीरो आ रहा है, फोर्थ भी जीरो आएगा, सिक्स्थ भी जीरो आएगा, तो जो ओड पावर है एक्स की वही हमारे पास टर्म आएंगी, तो एक्स फाइव आ जाएगा नेक्स्ट टर्म एक्स फाइव, और माइनस वन की स्क्वायर आएगी फाइव में, इसलिए पॉजिटिव हो जाएगा five factorial plus up to so on. यहाँ पे चेक करते हैं, देखिए minus one raise to power n minus one आ गई हमारे पास ये term, minus one raise to power n minus one and x raise to power two n minus one by two n minus one factorial. Okay, last हम चेक करते हैं, minus one raise to power n x raise to power two n upon two n factorial into sine theta x, complete आप यहाँ से आ जाती है plus of minus one raise to power n, यहाँ पे शायद आपको शो भी नहीं होगा, तो इसी को मैंने अरेंज किया है और यहाँ पे इतना कुछ ज़्यादा लिखा भी नहीं है, थीटा एक्स इसी को अरेंज किया है, यानी जो जीरो जीरो आ रहे हैं सिर्फ उनको हटाना है, यही आपके पास प्रूव हो जाएगी स्टेटमेंट, ठीक है। तो इस तरह से आपको प्रूव करना है कि अगर एक्स में प्रूव करना है तो आप Maclaurin's Theorem अप्लाई करेंगे, और अगर एच में आ जाता है तो हम Taylor's Theorem अप्लाई करेंगे। है log of x plus h equal to log of x plus h into one by x plus h square into one upon two x square up to so on, ये आपको प्रूव करना है। और लास्ट टर्म हमारे पास कहाँ तक जा रही है, h raise to power n तक, यानी कि हमें एन टर्म्स तक निकालना है यहाँ पे, और x प्लस थीटा एच होने चाहिए लास्ट टर्म। ओके, अब यहाँ पे देखिए ये हमने लास्ट जो क्वेश्चन किया था, इससे पहले जो एग्जांपल किया है वहाँ पे हमने एफ ऑफ एक्स लिया था, साइन एक्स दे रखा था। इसको आप क्या लेके चलेंगे, f of x plus h equal to log of x plus h, understand, f of x plus h equal to log of x plus, इसको आप एफ ऑफ एक्स नहीं लिख सकते क्योंकि यहाँ पे टर्म है एक्स प्लस एच। अगर अब मैं यहाँ से एफ ऑफ एक्स देखती हूँ F of x निकालूँ तो ये आ जाएगा लॉग ऑफ एक्स, अंडरस्टैंड। तो हम फंक्शन क्या बनेगा, लॉग ऑफ एक्स, समझ गए। अब यहाँ पे देखिए एच में आ रखा है, जो प्रूव करना है आपको राइट हैंड साइड पे, तो हम Taylor Theorem अप्लाई करेंगे with Lagrange's form, x plus theta h है। ओके, लास्ट टर्म जो आएगी वो अब यहाँ पे निकालिए आप इसका, एन डेरिवेटिव तक जाना पड़ेगा हमें। फर्स्ट डेरिवेटिव कीजिए one by x, second derivative करते हैं minus one by x square, third derivative कीजिए माइनस वन, इसको आप सॉल्व नहीं करेंगे, आप इसको, इसको लिखोगे minus x raise to power minus two, okay, minus two into x raise to power minus three हो जाएगा, उसको मैं लिख सकती हूँ पॉजिटिव पावर में, अंडरस्टैंड। तो यहाँ पे देखिए माइनस और माइनस टू टाइम, यहाँ पे मैं इसको लिखूंगी minus one square, one into two, minus को मैंने अलग कर लिया, one into two is two factorial और डिवाइड में एक्स क्यूब। ओके, ऐसे ही आप फोर्थ डेरिवेटिव करेंगे, चाहे आप यहाँ इससे भी आइडिया आ जाएगा आपको, फोर्थ करो चाहे ना करो, आ, करना चाहो तो कर भी सकते हो। अब टू सो अगर मैं एन एस निकालती हूँ यहाँ से, एफ एन एक्स क्या टर्म आएगी, देखिए थर्ड डेरिवेटिव करें तो माइनस वन स्क्वायर आ रहा है, एन एथ करोगे तो minus one raise to power n minus one आ जाएगा। ओके, थर्ड डेरिवेटिव में टू फैक्टोरियल है तो एन एथ में एन माइनस वन फैक्टोरियल आ जाएगा और upon x raise to power n आ जाएगा। थर्ड में एक्स की पावर थ्री आ रही है, स्क्वायर डबल में स्क्वायर आ रही है, तो यहाँ पे एन एथ में एन आ जाएगा। और जिसको भी सेकंड चैप्टर जिसने कर लिया है वो इजीली यहाँ से लॉग ऑफ एक्स का एन डेरिवेटिव अगर याद है तो आप डायरेक्ट फॉर्मूला लगा सकते हैं। इसके बाद एन की वैल्यू वन पुट करते जाइए, एफ डैश एक्स आ जाएगा। एन की वैल्यू टू पुट करेंगे तो डबल डेरिवेटिव, थ्री पुट करेंगे तो थर्ड डेरिवेटिव, इस तरह भी निकाल सकते हैं आप, ठीक है। तो कोई भी मेथड अडॉप्ट कर सकते हैं। और लास्ट में हमें क्या चाहिए, एक्स प्लस थीटा एच पे, तो एफ एफ एन एक्स की वैल्यू मिल जाती है। यहाँ पे आप चेंज कर दीजिए एफ प्लस थीटा एच में, this is minus one raise to power n minus one, n minus one factorial divide by x के प्लेस पे क्या रखेंगे, x plus theta h raise to power n. Okay, अब इनको अब हम पुट करेंगे, putting these values in Taylor theorem with Lagrange's form. Okay, क्या थी अभी हमारे पास, f of x plus h, this is equal to f of x plus h into f dash x plus h square by two factorial f double dash x plus up to so on. जो लास्ट टर्म आपको चाहिए ना अकॉर्डिंग टू दिस, वही हम निकाल लेंगे यहाँ से, h raise to power n upon n factorial and f n theta x plus theta h, x plus theta h, ठीक है। तो लास्ट टर्म हम अपने क्वेश्चन के अकॉर्डिंग सेट करते हैं, ठीक है, कि थीटा एक्स पे चाहिए, एक्स प्लस थीटा एक्स पे चाहिए, वो देखते हैं यहाँ पे। अब निकालिए f of x plus h की वैल्यू देखिए क्या है, log of x plus h, value put कर देते हैं, log of x plus h this equal to f of x रखिए, f of x is log of x, put करते हैं एफ ऑफ एक्स की वैल्यू, ये आ जाएगा log of x, h into f dash x की वैल्यू रखिए यहाँ से one by x, this is h by x, h square upon two factorial f double dash and double dash is minus x, ये रहा minus one by x square, ठीक है। तो ये आ जाएगा minus one by x square plus up to so on h n upon n factorial f n, ये वैल्यू, ठीक है। यहाँ से वैल्यू रखिए minus one raise to power n minus one n minus one factorial divide by x plus theta h raise to power n. Clear. अब इसको सॉल्व करेंगे हम। देखिए यहाँ पे एन फैक्टोरियल है, यहाँ पे एन माइनस वन फैक्टोरियल है, इसको हम क्या लिखेंगे, n into n minus one factorial. Okay, n minus one से n minus one factorial cancel हो जाएगा, यहाँ से एन बच जाएगा, तो हो गया proof. Log of x plus h by x minus आ जाएगा क्योंकि माइनस मल्टीप्लाई में है, और h square upon two factorial क्या होता है, टू होता है, प्लस अप टू सॉन। यहाँ पे देखेंगे minus one raise to power n minus one, this is, तो इसको आप पहले लिख दीजिए minus one raise to power n minus one into h raise to power n, ये टर्म डिवाइड बाई यहाँ से एन बचा हमारे पास, और इधर से आ जाएगा x plus theta h raise to power n. This is the example second. Example third या फिर क्वेश्चन सेवेंथ सेम है, बुक में क्वेश्चन सेवन दे रखा है एक्सरसाइज में और एग्जाम्पल थर्ड दे रखा है। Expand e raise to power a x into sine b x by Maclaurin's theorem with Cauchy form. ठीक है, चलिए निकालिए। सबसे पहले आप एफ ऑफ एक्स यहाँ पे रखेंगे e raise to power a x into sine b x. First हम करते हैं first derivative f dash x, this is u into v e raise to power a x into cos b x, और एंगल का करेंगे तो बी आ जाएगा यहाँ पे, बी पहले लिख देती हूँ, plus e a into e raise to power a x sine b x. Okay, यहाँ पे निकालते हैं हम डबल डेरिवेटिव, ठीक है। E raise to power a x common निकाल सकते हैं आप, यहाँ पे पहले कॉमन ले लीजिए, e raise to power a x हम कॉमन ले लेते हैं। यहाँ से a into sine b x, इसको हम पहले लिख लेते हैं, plus b into cos b x, ठीक है। अब आप निकालिए second derivative, e raise to power a x as it is, और ये एक टर्म लेके चलेंगे और ये एक टर्म लेके चलेंगे, तो ये एज इट इज़ इसका डेरिवेटिव करते हैं। सेकेंड डेरिवेटिव निकालते हैं यहाँ से, f double dash x, u into v apply करेंगे, this and this term, okay. E raise to power a x as it is, इसका करेंगे डेरिवेटिव, दिस इज साइन का हो जाएगा cos, cos b x, angle का करेंगे बी, ये आ जाएगा ए बी। यहाँ पे करते हैं कॉस का डेरिवेटिव माइनस साइन, और ये आ जाएगा b square sine b x, okay. Next time आप करेंगे e raised to power ax, a into e raised to power ax, and this term is as it is, sin bx plus b cos bx, ठीक है। थर्ड डेरिवेटिव करना चाहो तो कीजिए, अदरवाइज आप सेकंड तक भी निकाल सकते हैं। फिर हमें चाहिए एनथ डेरिवेटिव। एनथ क्या होता है, डायरेक्ट फॉर्मूला याद होना चाहिए आपको, a square plus b square raise to power n by two e raise to power a x sine of b x plus n into tan inverse b by a, ठीक है। क्योंकि हमें Maclaurin's Theorem यहाँ पे प्रूव करनी है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, x को ज़ीरो पुट करके वैल्यूज निकालेंगे। तो put x equal to zero in all terms, f of zero की वैल्यू निकालिए सबसे पहले, e raise to power zero into sine zero, sine zero is zero, complete term zero आ जाएगी। एफ डैश जीरो निकालिए, f dash zero this number, okay. इस टर्म में रखेंगे e raise to power zero one, sine zero zero, complete term खत्म, b into cos zero, cos zero one, तो यहाँ से आ जाएगा b. F double dash zero करते हैं, f double dash is this, e raise to power zero one, यहाँ पे जीरो रखेंगे, कॉस जीरो इज वन, यहाँ से बच गया हमारे पास ए बी, ओके, यहाँ से आ जाएगा ए बी और साइन जीरो जीरो, ये टर्म खत्म। नेक्स्ट चलते हैं, a into e raise to power zero is one, यहाँ से आ गया प्लस ए, और यहाँ पे आते हैं साइन जीरो जीरो, ये टर्म हमारी जीरो, और यहाँ पे कॉस बी एक्स वन, यहाँ से आ जाएगा b into b, this is two a b. N S पे निकाल लीजिए एफ एन जीरो, ठीक है, एफ एन जीरो निकालेंगे हम, देन ये क्या आ जाएगा यहाँ पे, जो भी एक्स है वहाँ पे आप जीरो पुट कर देंगे, ठीक है। वैसे भी लास्ट टर्म हम कैसे निकालते हैं, थीटा एक्स पे। तो जीरो पे ना निकाल के आप डायरेक्ट थीटा एक्स पे निकाल लीजिए। Then this is a square plus b square raise to power n by two e raise to power a x sine of, sorry theta x कर रहे हैं, e raise to power theta x, a into theta, a तो रहेगा ही, एक्स को चेंज करना है थीटा एक्स में, sine of b x plus n into, sorry b x को फिर से थीटा एक्स लिखिए, plus n into tan inverse b by a, ये टर्म आ जाएंगे आपके पास। अब मैक्लोरिन आपको याद होनी चाहिए, Maclaurin theorem with Cauchy form कैसे लिखते हो वो आपको याद होनी चाहिए। ओके, देन अब हम लिखते हैं, हमें चाहिए Maclaurin theorem, Maclaurin theorem with Cauchy form, ठीक है। क्या आती है एक्सपेंशन इसकी, f of x equal to f of x हम सॉल्व करते हैं और किस में जाएगा, जीरो में, सब में, f of zero plus x into f dash zero plus x square by two factorial f double dash zero. और अगर आप ट्रिपल डेरिवेटिव निकाल के सॉल्व करेंगे तो आप नेक्स्ट टर्म भी लिख सकते हैं, x cube by three factorial f triple dash zero plus up to so on. Last term क्या आती है, x raise to power n upon n minus one factorial one minus theta raise to power n into f n theta x, ये होती है लास्ट टर्म। ये टर्म आपको याद रखनी है, कॉसी फॉर्म में अलग बनती है और, अ, विद Lagrange's form में अलग होती है मैक्लोरियन की, ठीक है। अब वैल्यूज पुट कर दीजिए यहाँ पे, एफ ऑफ जीरो देखिए, f of zero this zero plus x into f dash zero is b plus x square by two factorial f double dash zero is two a b plus third हम यहाँ पे हमने निकाला नहीं है, अब सॉल्व करके यहाँ पे पुट कर लेना values and up to so last में आ जाएगा x n upon n minus one factorial one minus theta raise to power n f n, यहाँ पे वैल्यू पुट करिए एफ एन थीटा एक्स की, ये आ जाएगा a square plus b square e raise की पावर एन बाई टू और e raise to power a theta x, a theta x into sine of b theta x plus n into tan inverse b by a, ठीक है। बस इसको आपको सॉल्व करना, सॉल्व तो क्या करना, सॉल्व तो हो ही गया, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, जीरो को हम हटा देंगे स्टार्टिंग से, तो यह स्टार्टिंग का नंबर आ जाएगा b into x, this is a b into x square plus up to so on this term आ जाएगी। Then this is the Maclaurin theorem with Cauchy form.
क्वेश्चन एट्थ, exercise 3.1 हम कर रहे हैं और जितने इसके स्टार्टिंग के चार क्वेश्चन 3.1 में वो सारी थ्योरम्स हैं जो मैं लास्ट टू लेक्चर्स में कवर करवा चुकी हूँ। और आज जो मैंने इससे पहले जितने तीन एग्जाम्पल करवाए हैं वो आपकी एक्सरसाइज के ही एज इट इज़ क्वेश्चन हैं, ठीक है। तो वो एग्जाम्पल से आप पजल मत होना कि ये एग्जाम्पल है क्वेश्चन नहीं है, तो वो क्वेश्चन भी स्टेटमेंट के उनके सेम है। तो चेक कर लेना आप कौन से क्वेश्चन है। और वैसे भी मैं कंप्लीट एक्सरसाइज की PDF आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक डाल दूँगी। और PDF से बात ध्यान में आई कि अगर अभी भी किसी वीडियो पे PDF का इशू है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा, मैं उसको रिमूव करने की कोशिश करूँगी। और PDF के लिंक मैंने टेलीग्राम पे भी डाल दिया है, आप वहाँ से भी चेक कर सकते हैं। चलिए देखिए क्वेश्चन एट्थ में क्या ऐसी खास बात है, एक्सपेंड करना है b x cos a x, statement दे रखी है, यानी कि हमारे पास फंक्शन क्या दे रखा है, b raise to power x cos a x. कैसे एक्सपेंड करना है, by Maclaurin theorem with Lagrange's form, after remainder after r terms. यहाँ पे बोला गया है कि रिमाइंडर क्या होना चाहिए, आफ्टर आर टर्म्स। अगर एन टर्म्स पूछा जाता है तो लास्ट की हम एन में लेते हैं, आर टर्म पूछा जाता है तो लास्ट की हम आर में लेके चलेंगे। ओके, चलिए देखिए कैसे सॉल्व करना है। सबसे पहले आप निकालेंगे, क्योंकि मैक्लोरियन निकालना है तो आपको एक्स इक्वल टू जीरो पे भी वैल्यूज चाहिएंगी। तो सबसे पहले आप फर्स्ट सेकंड थर्ड डेरिवेटिव कीजिए, एफ डैश एक्स करते हैं, this is u into v apply करेंगे, b raise to power x into minus sine x, ठीक है। कॉस ए एक्स का derivative minus sine a x, और एंगल का करते हैं, एंगल का करेंगे तो ए आ जाएगा यहाँ से, यानी कि into a plus b raise to power x का करिए, b raise to power x is exponential function, b raise to power x into log of b into cos of a x as it is. B raise to power x आप कॉमन निकाल लीजिए, यहाँ से आ जाएगा, ये पॉजिटिव टर्म है, इसको आप इधर लिख लेते हैं, log of b into cos of a x minus a sine a x. This is the first derivative. Second derivative यहाँ से निकालते हैं, f double dash x is equal to b raise to power x as it is रखेंगे, इस फैक्टर का आप डेरिवेटिव करिए, log of b is a constant, cos a x का डेरिवेटिव आ जाएगा minus sine a x into a, एक कांस्टेंट को आप आगे लिख लीजिए या तो माइनस ए, ठीक है। अब हम करते हैं इस फैक्टर का minus a square cos a x, ठीक है, प्लस ये एज इट इज रहेगा, डेरिवेटिव करेंगे b raise to power x का, then b raise to power x log of b and this term as it is.
log of b cos a x minus a. अगर आप थर्ड डेरिवेटिव निकालते हैं एफ ट्रिपल डैश एक्स, तो यहाँ से आप बी एक्स को कॉमन लेंगे और इसको सॉल्व करेंगे, जो भी यहाँ पे आएगा इसकी कैलकुलेशन बी एक्स इज, ये आ जाएगा यहाँ से कॉमन आ गया, इस टर्म में आ जाएगा minus a log of b sine a x minus a square cos a x, and यहाँ से लॉग ऑफ बी से मल्टीप्लाई कर लीजिए, plus log of b square into cos a x minus a into log of b sine a x, ठीक है। ये आ जाएगा यहाँ पे third derivative, third derivative third नहीं, इसको हमने सॉल्व किया है, सेकेंड को ही सॉल्व किया है। अब हम इसका कर सकते हैं थर्ड डेरिवेटिव, कैसे, ये term as it is complete का डेरिवेटिव और इसका डेरिवेटिव करेंगे तो ये एज इट इज़ आ जाएगा, ठीक है। दो टर्म तक भी कर सकते हो, थर्ड निकालो थर्ड निकाल लीजिए। अब अगर मैं इसका एन एथ डेरिवेटिव निकालती हूँ एफ एन एक्स, इसमें देखिए आपको क्या चेंज करना है। एफ एक्स हमारे पास दे रखा है, f x is equal to b x cos a x, okay. अब इसको आप क्या लिख सकते हो, बी एक्स को मैं लिख सकती हूँ e raise raise to power log of b x, because e raise to power log of is one, cancel करेंगे वापस बी एक्स आ जाएगा into cos of a x. अब यहाँ पे देखते हैं लॉग ऑफ बी, ई को आप छोड़ दीजिए, यहाँ पे log of b x, log of b x, power को हम क्या करते हैं आगे ले आते हैं log of x log of b, इसको लिख सकते हैं दिस, तो ये आ जाएगा e raise to power x log of b into cos a x, then e raise to power log of b into x, यानी कि ये x का मल्टीपल हो गया विच इज कांस्टेंट, ठीक है, into cos of a x. अब यहाँ पे जब आप एन डेरिवेटिव निकालेंगे इसका एफ एन एक्स, यहाँ पे हम फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। अगर फंक्शन दे रखा है आपके पास e raise to power a x cos b x का, तो आप कैसे निकालते हैं nth derivative, a square plus b square raise to power n by two into e raise to power a x into cos of b x plus n into tan inverse b by a. अब यहाँ पे कंपेयर कर लीजिए, यहाँ से देखिए ए क्या है, ए का ए की पावर में जो एक्स का मल्टीपल, बी इज कॉस का एंगल। अब यहाँ पे देखिए ए की वैल्यू कितनी बनेगी यहाँ से, अगर मैं उस फॉर्मूले से कंपेराइज करती हूँ log of b and b की वैल्यू ए हो जाएगी, जो कि कॉस में एक्स का एंगल में एक्स का मल्टीपल है, ठीक है। तो इनको फॉर्मूले में पुट कर दीजिए, यानी a square plus b square means log of b log of b square plus a square, ठीक है, raise to power n by two into e raise to power a x, मतलब कि आपके पास ये लिखना है e raise to power log of b into x, ठीक है। और इसके बाद आएगा कॉस ऑफ जो भी एंगल है, ए एक्स है हमारे पास, plus n into b, b की value means a, a upon log of b, n into tan inverse a upon log of b, ये आ जाएगा एन डेरिवेटिव ऑफ दिस, ठीक है। तो इस तरह से करना है आपको, ई में चेंज करके करेंगे ताकि यहाँ से हम इजीली सॉल्व कर सकें। इसके बाद आपको वही जीरो जीरो पुट करके यहाँ पे वैल्यूज़ निकालनी है। एक्स को जीरो रख दीजिए, एक्स को जीरो रखेंगे, एफ ऑफ जीरो की वैल्यू देखिए यहाँ पे जीरो रखा, b raise to power zero one, cos zero one, one आ जाएगा। एफ डैश जीरो निकालिए, एफ डैश जीरो यहाँ पे जीरो रखेंगे, one log of b, cos zero one, ये जीरो हो जाएगा, इसकी वैल्यू आ जाएगी आपके पास लॉग ऑफ बी। एंड यहाँ से जब आप डबल की निकालते हैं, f double dash zero, f double dash की आप कहीं पे भी पुट कर सकते हैं, यहाँ पे भी और यहाँ पे भी। B raise to power zero is one, sine zero zero, complete factor zero, यहाँ से आ जाएगा minus a square, minus a square, cos zero one हो जाएगा, ठीक है। अब आते हैं यहाँ पे लॉग ऑफ बी रहेगा यहाँ पे, plus log of b, and इसमें देखिए ब्रैकेट में log of b cos zero one होता है, लॉग ऑफ बी यहाँ से ये फैक्टर जीरो हो जाएगा, साइन जीरो जीरो, तो log of b into log of b ये आ जाएगा, तो ये वैल्यू आ जाएगी log of b square minus a square. This is the double derivative. और लास्ट टर्म आपको किस में निकालनी है, आफ्टर आर टर्म पूछा गया है ना, और Lagrange's form में हमें चाहिए, ठीक है। तो इस अगर आपको लास्ट टर्म ऐसे आइडिया नहीं आता है कि ये हमने एफ एन एक्स निकाल लिया, थीटा एक्स चाहिए या फिर आपको क्या निकालना है, क्योंकि Lagrange's form में हमें लास्ट में चाहिए f n theta x, theta x जहाँ जहाँ पे भी आपके पास एक्स है वहाँ पे हम थीटा में रिप्लेस कर देंगे, थीटा एक्स आ जाएगा, ठीक है। अब मैं एक्सपेंशन लिख देती हूँ Maclaurin theorem with Lagrange's form, यहाँ पे लिख रही हूँ, आप इसकी वैल्यू पुट कर लेना। F x equal to f of zero plus x into f dash zero plus x square by two factorial f double dash zero plus up to so on. क्योंकि हमें आफ्टर आर टर्म बोला गया है तो यहाँ पे हम लेंगे r raise to power x raise to power r, by r factorial f n theta x, ठीक है। तो इस तरह से आपको इसमें वैल्यूज पुट करनी है, सबकी value. Then f of x, ये मैक्लोरिन थ्योरम, यहाँ पे भी आपको आर करना पड़ेगा, एफ एन में नहीं चलना, अब हमें आर में चलना है। After r, remainder after r term बोला जाता है तो आप आर लेके चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में नाइन्थ में आपके पास एस बोला जाएगा तो आप यहाँ पे एक्स एस लेके चलेंगे, x raise to power s upon s factorial f r th s th derivative, ठीक है। तो यहाँ पे आप वैल्यूज पुट कीजिए, f of zero, f dash zero, f double dash and f r theta x, ये आप यहाँ से निकाल सकते हैं। अगर यहाँ पे आर एच पूछा गया है तो इसको हम आर में चेंज कर लेंगे, this is r by two, okay. और कहाँ पे आएगा, यहाँ पे आर आ जाएगा, ओके। अगर आर एच पूछा जाता है तो हम आर में चेंज कर लेंगे एन को, अदरवाइज, अ, हम यहाँ पे निकालेंगे एफ आर थीटा एक्स, जहाँ जहाँ पे भी एक्स है उन सभी को थीटा एक्स में चेंज कर देंगे। दिस थीटा एक्स में चेंज करके वैल्यू आ जाएगी, उसको हम पुट करेंगे लास्ट टर्म में, ठीक है। तो ये आपके पास एक्सरसाइज है 3.1 और इसकी PDF का लिंक मैं डाल दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी और टेलीग्राम पे भी मैं वहाँ पे डाल देती हूँ ताकि आप वहाँ से ईजिली देख सकते हो। और अब इसको ट्राई कीजिए and thank you for watching my video.